तो 30 मई से 1 जुलाई तक का कुछ समय ऐसा आ रहा है जिसमें मंगल नीच के हो रहे हैं और शुक्र के साथ वो युति भी कर रहे हैं। ये युति कर्क राशि में बन रही है। अब कर्क लगन वालों पर इसका कैसा प्रभाव पड़ेगा इसके बारे में आज हम बात कर रहे हैं। तो कर्क लगन की अगर आप लोग कुंडली देखेंगे तो उसमें जो शुक्र है, शुक्र चौथे घर के मालिक हैं और मंगल पांचवें के, और उधर अगर दूसरी तरफ देखा जाए तो मंगल के पास टेंथ हाउस का स्वामित्व है और शुक्र के पास है इलेवेंथ हाउस का स्वामित्व है। तो जो भाव हैं, भाव के हिसाब से देखा जाए काफ़ी इंपॉर्टेंट कुंडली के जो भाव हैं वो मंगल और शुक्र के पास हैं, और ये जो युति बन रही है वो लगन में बन रही है। अब यहाँ पर सबसे मेन पॉइंट ये है कि जो मंगल हैं वो नीच की स्थिति में है। तो वैसे तो बेसिकली देखा जाए तो शुक्र है वो कारक होते हैं आपके लगन में, और वो यहाँ पे लगन में जब रहते हैं तो काफ़ी अच्छा परिणाम मिलता है। लेकिन अब यहाँ पे नीच की स्थिति में मंगल के साथ होने की वजह से आपको काफ़ी सारे इश्यूज क्रिएट होंगे और ये काफ़ी डेंजरस युति साबित होगी आप लोगों के लिए। लेकिन फिर भी अगर आपका शुक्र काफ़ी मजबूत है चार्ट में आपके, तो उसके अच्छे परिणाम। अब इस युति के जो परिणाम है वो उन लोगों को सबसे ज़्यादा देखने को मिलेंगे जिनको मंगल या फिर शुक्र की कोई महादशा या फिर अंतर्दशा चल रही हो। तो यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहले तो देखिए मंगल और शुक्र लगन में ही युति कर रहे हैं। लगन में युति करने से एक तो आपके ये टैलेंट को काफ़ी ज़्यादा बढ़ाने वाले हैं, लेकिन मंगल की जो एनर्जी है उसको आपको कंट्रोल करना होगा इस युति में। अगर आप मंगल की एनर्जी को कंट्रोल नहीं कर पाते तो फिर काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगी। तो प्रॉब्लम्स कौन-कौन सी क्रिएट हो सकती हैं और कौन-कौन से इस युति में आपको फ़ायदे भी मिल सकते हैं, इसके बारे में हम विस्तार से चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले देखिए लगन में जब भी मंगल और शुक्र की इस प्रकार से युति बनती है तो ये आपकी पर्सनैलिटी के लिए काफ़ी अच्छी है, आपकी स्किल्स के लिए काफ़ी अच्छी है, आपको काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव बनाएगी, आपको कोई ना कोई वाद्य यंत्र की तरफ या इस प्रकार से सिंगिंग कोई भी इस तरीके का कोई आर्टिस्टिक झुकाव दे सकती है। तो यहाँ पे अगर देखें हम तो ये काफ़ी अच्छी युति भी मानी जा सकती है। लेकिन यहाँ पर मेन प्रॉब्लम ये है कि मंगल नीच की स्थिति में है। मंगल जब भी इस प्रकार से नीच की स्थिति में होंगे तो वो शुक्र के ऊपर भी अपना नकारात्मक प्रभाव डालेंगे। ऐसे में कहीं ना कहीं आपको प्रॉब्लम्स आएंगी। तो यहाँ पे मेनली जो शुक्र से रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो भी होंगी और मंगल से रिलेटेड प्रॉब्लम तो आपको हो ही सकती है, वो तो क्लियर ही है। अब लगन में इस प्रकार की युति का होना आपको एक तो काफ़ी ज़्यादा अय्यासी वाला बना सकता है, अय्यासी टाइप का व्यक्ति बना सकता है कुछ समय के लिए। अगर आपको शुक्र की दशा चल रही है तो निश्चित रूप से आप इस तरफ जा सकते हैं। साथ में लग्जरी का सुख, लग्जरी के सुख के लिए काफ़ी ज़्यादा आप में तड़प देगा, आपको काफ़ी ज़्यादा अय्यासी की तरफ लेकर जाएगा, यानी आपको भोग विलास की तरफ लेकर जाएगा और रिलेशनशिप में असंतुष्टि होगी और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें लाइफ में सडनली क्रिएट होंगी जहां पे आपके रिलेशंस में, आपके प्रेम संबंधों में काफ़ी मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट होंगी और आप कुछ ज़्यादा डिमांड करेंगे।
तो यहाँ पे चाहे स्त्री का चार्ट हो चाहे पुरुष का, कुछ ना कुछ हद तक यहाँ पर आपको जो रोमांटिक एक्टिविटीज़ हैं आपकी लाइफ की, उनके ऊपर इसका काफ़ी नेगेटिव प्रभाव पड़ सकता है। ऐसे में आप सेक्सुअल रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा असंतुष्ट महसूस कर सकते हैं अपने आप को। तो ये प्रकार की युति से आपको सावधानी रखनी है। जिन लोगों का मैरिड लाइफ में काफ़ी ज़्यादा पहले से विवाद चल रहा है, जिनका सेपरेशन जैसा मामला चल रहा है या मान लीजिए कोई डिस्प्यूट चल रहा है, तो ये जो युति बनेगी एक महीने तक के समय के लिए ये प्रॉब्लम्स को और ज़्यादा बढ़ा सकती है। अब कर्क लगन में देखिए राशि जो है यहाँ पे कर्क राशि है, तो कर्क राशि चंद्रमा की राशि है। चंद्रमा की राशि होने की वजह से इसका प्रभाव आपके ऊपर काफ़ी स्ट्रांगली पड़ेगा, क्योंकि आपका चंद्रमा का लगन है तो चंद्रमा ऐसे ग्रह हैं जो दूसरे ग्रह से बहुत जल्दी प्रभावित होते हैं। ऐसे में जब भी आपके लगन में कोई भी ग्रह इस प्रकार से गोचर करेगा या वो युति करेगा तो आपकी पर्सनैलिटी पर, आपके ऊपर भी उसका डायरेक्ट पूरा पूरा असर पड़ेगा। ऐसे में कहीं ना कहीं आप इस युति से सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे। जितने भी लगन हैं उनमें से सबसे ज़्यादा प्रभावित आप होंगे, भले ही वो नेगेटिव रूप से प्रभावित हों, भले ही वो पॉजिटिव रूप से प्रभावित हों। अब यहाँ पे एक और इश्यू क्रिएट होगा, अगर आपका मंगल या शुक्र में से कोई भी ग्रह Rahu या Ketu के साथ बैठा हुआ है तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगी आप लोगों की लाइफ में। अगर ये जो युति मैंने बोली है वो सप्तम भाव में है या फिर बारहवें में है या फिर लगन में है तो और ज़्यादा प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं। अब यहाँ पे देखिए मंगल का जो स्वामित्व है, मंगल यहाँ पे आपके सबसे मेन जो आपका टेंथ हाउस है उसके वो स्वामी है और पंचम के स्वामी हैं। तो आपकी संतान से रिलेटेड जो प्रॉब्लम्स हैं, संतान से रिलेटेड जो इश्यूज हैं, आपकी खुद की एजुकेशन है, आपके सोचने का तरीका है, आपकी मेंटलिटी है, आपके काम करने का जो तरीका है, और उस पर इसका असर पड़ेगा। इसके अलावा अगर आप शेयर मार्केट से कोई अर्निंग वगैरह करते हैं, आप डेली ट्रेडिंग वगैरह करते हैं, तो कुछ समय के लिए आपको ट्रेडिंग रोक देनी पड़ेगी। प्रेम संबंधों के हिसाब से देखा जाए तो प्रेम संबंधों में आप काफ़ी ज़्यादा असंतुष्ट नजर आएंगे इस युति में। अब यहाँ मंगल टेंथ लॉर्ड है, टेंथ लॉर्ड होने की वजह से सडनली कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं आपको करियर से रिलेटेड, लेकिन ये कुछ समय के लिए ही होंगी। अब जिन लोगों को इस समय जॉब चेंज करना रहेगा उनका सडनली जॉब में चेंज होगा, लेकिन यहाँ ये युति आपको काफ़ी ज़्यादा बदनाम भी कर सकती है। तो विशेषकर आप स्त्रियों के साथ बात करते समय, उनके साथ किसी भी प्रकार का लेन देन बिहेव करते समय सावधानी बरतें पुरुष लोग। अब ये आपको रोमांटिक काफ़ी ज़्यादा बनाएगा, तो रोमांस की जो इच्छा है, रोमांटिक चीज़ों की तरफ जाने की जो इच्छा है वो काफ़ी ज़्यादा रहेगी। तो एक ऐसा बिहेव आपके अंदर क्रिएट होगा, एक फ्लर्टी टाइप का बिहेव भी आपके अंदर क्रिएट होगा, चाहे आप पुरुष हों चाहे आप स्त्री हों, लेकिन पुरुषों पर इसका प्रभाव काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव पड़ेगा। स्त्रियों के हिसाब से अगर देखा जाए चार्ट के, तो उनके ऊपर उतना ज़्यादा नेगेटिव प्रभाव नहीं पड़ेगा।
अब लेकिन उन उन स्त्रियों के ऊपर इसका काफ़ी नेगेटिव प्रभाव पड़ सकता है जिनका कोई बॉयफ्रेंड वगैरह है या जिनका किसी से कोई रिलेशनशिप चल रहा है या मैरिड लाइफ में जिनके इश्यूज चल रहे हैं। अब यहाँ पे जो टेंथ लॉर्ड हैं वो मंगल हैं और टेंथ लॉर्ड का लगन में इस प्रकार से गोचर करना, नीच के होके गोचर करना आपको कैरियर से रिलेटेड कोई ना कोई गलत डिसीजन लेने के लिए प्रेरित कर सकता है। कैरियर में काफ़ी ज़्यादा आप कुछ साहसिक गतिविधियों का इस्तेमाल कर सकते हैं, अपने साहस का, अपने जोखिम का आप इस्तेमाल कर सकते हैं, तो ये भी स्थिति बनेगी। साथ में यहाँ पे जो जो मंगल हैं वो देखेंगे आपके चौथे घर को। चौथे घर को देखने की वजह से कुछ मामलों में आपके इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं अपनी ही फैमिली के साथ। अब यहाँ पे देखा जाए तो मंगल जो कि अपनी उच्च की राशि को भी देखेंगे यानी आपके सप्तम को, और शुक्र भी यहाँ पर देखेंगे सप्तम को। तो जिन जातकों की अभी मैरिज होने वाली है या मैरिज करने का प्लान कर रहे हैं, इस एक महीने के दौरान, इस एक महीने की अवधि के दौरान थोड़ा सा अवॉइड करके चले, ज़्यादा बेहतर रहेगा। साथ में अगर आप लोग मंगल की कोई रेमेडी कर रहे हैं तो मंगल की रेमेडीज आपको नहीं करनी चाहिए इस एक महीने के समय के दौरान। इसके अलावा मंगल जो कि देख रहे हैं आपके सप्तम भाव को, तो सप्तम भाव से रिलेटेड अगर आपको ऑलरेडी कोई भी इश्यू क्रिएट हो रहा है तो काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आप लोगों को आएगी। अब यहाँ पे आपका जो पार्टनर है, पार्टनर के साथ रिलेशनशिप में असंतुष्ट रहना, पार्टनर के अलावा किसी और से रिलेशनशिप बनना, तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के भी काफ़ी ज़्यादा चांसेस होंगे। और इस युति का सबसे ज़्यादा लाभ उन लोगों को मिलेगा जो फिल्म इंडस्ट्री वगैरह में है, जो कोई भी क्रिएटिव वर्क से जुड़े हुए हैं। लेकिन फिर भी आपको, आप कितना कंट्रोल कर सकते हैं, मंगल की एनर्जी को आप किस तरह से लेते हैं, किस तरह से मंगल के बारे में आप सोच सकते हैं, किस तरह से आप उसको अपनी तरफ से कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि आप चंद्रमा का लगन होने की वजह से काफ़ी जल्दी प्रभावित होंगे इससे और काफ़ी एक लॉन्ग लास्टिंग प्रभाव भी आपके ऊपर ये युति छोड़ सकती है। तो अगर ऑलरेडी आप रिलेशनशिप में संतुष्ट नहीं हैं, आपको रिश्तों में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम ऑलरेडी आ रही है, तो इस युति से सावधान हो जाइए और इस युति का जो सामना है बहुत ही अच्छे से कीजिएगा, वरना काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स क्रिएट हो सकती हैं। अब वो लोग जो इस समय मैरिज करने वाले हैं, जिन लोगों की इस युति के दौरान अगर किसी की मैरिज होगी तो उनके शुरुआत से इस प्रकार के डिस्प्यूट क्रिएट हो सकते हैं, जैसे कि फिर वो अपने पार्टनर के साथ अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं रख पाए, वो रिलेशनशिप में काफ़ी ज़्यादा अपने पार्टनर के साथ असंतुष्ट हों। तो ये सारी स्थितियों को रोकने के लिए आपको पहले ही विचार करना पड़ेगा, पहले ही सोचना पड़ेगा। और सबसे ज़्यादा तो उन लोगों को प्रॉब्लम आएगी जिनकी मंगल की महादशा चल रही है या फिर शुक्र की महादशा चल रही है, या फिर Rahu या फिर Ketu के साथ आपके मंगल या फिर शुक्र बैठे हुए हैं चार्ट में। तो कुछ इस प्रकार से आप प्लान कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए, स्त्रियों से विशेष सावधानी बरतें, जो पुरुष लोग हैं वो स्त्रियों के साथ बिहेव करते समय सावधानी बरतेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा।